Hello everyone, my name is Aakash and you are watching Learn with Aakash So, यहर आज का topic है कि यहर क्लास 10 के लिए जो decision लिया आजा सकता है by ICCCBAC Council But वो चीज यहर क्लास 12 के लिए क्यों नहीं लिया आजा सकता है तो यहर मैंने जो कल एक वीडियो अप्लोड किया था regarding your exams and regarding your what the thing happening in whole world तो उसके बैसे हम क्लास 10 के लिए कुछ suggestion दिये थे कि यह यह चीज बोर्ट कर सकता है और यह चीज करना right now in this position where we are right now standing तो यह सुनते हो बहुत साथे क्लास 12 के students मेरे कर comment किया भी mail भी किया कि भया आप तो क्लास 10 के लिए लगाई कर रहे हैं तो हम तो class 12 के student है तो आप हमारे लिए यह चीज क्यों नहीं बोल रहे हैं देखो या इसका बहुत बढ़ा एक reason बनता है हम जो चीज क्लास 10 के लिए कर सकते हैं वो चीज हम class 12 के लिए नहीं कर सकते हैं भी यह क्यों लिए कर सकते हैं यह भी लेके बात करेंगे and अगर वह चीज़ हम नहीं कर सकते हैं so on that time board examination को लेके हम और क्या decision जो government and board ले सकता है in whole India in this video मैं सारे boards को लेकर consideration में ले रहा हूँ plus इसी के साथ मैं यह मान रहा हूँ कि यह video class 10 के भी students देख रहा है class 11 के भी देख रहा है and class 12 boards 2020 के students भी यह video को देख रहा है तो यार इसका बात भी सुनो class 10 के लिए जो चीज possible है वो चीज class 12 के लिए possible नहीं है class 10 के लिए हम क्या बोले थे वह video में बहुत कुछ लेखे हम बात की थे क्या क्या कर सकते है बट वही चीज जब class 12 के बच्चे में कर पूछ रहा है कि वही आप class 12 के लिए क्यों नहीं बोले थे that is not possible बट अगर वो पॉसिबल नहीं तर क्या होगा class 12 के लिए वो चीज पॉसिबल इसी लिए नहीं है क्योंकि class 10 examination although it's a important examination in your life but rather than also you will get time 2 years to cover up it and and you can score a very good marks in your class 12 मानलो तुम class 10 के अंदर तुम्हारा कुछी subject बच्चे है किसी का चार किसी का तीन cbsc का तो यह class 10 के exam हो गया है self or self not dilly के अंदर बच्चे है बागी के states के लिए या फिर state board में बहुत सारा state board में यह exam हो गया 10 का ठेक है ICC में नहीं हुआ यह कलक्ट बात है ठेक है बट ICC में जो subject नहीं है उसके relevance में वो लोग तुमको marks दे सकते है the subject that has been done because right now we don't want that any student go out of their house and come in with COVID-19 we don't want that thing very good भाया बट अभी class 12 के लिए क्या यह कर सकते है class 12 के लिए यह चीज कर नहीं सकते क्योंकि class 12 के लिए मैं अगर देख के बोल सकता हो कि class student में ICST के लिए मतलब IST के लिए जो exam left is biology BST and like that 8 papers are left and जाद अथर student का एक या फिर दो exam बज़िया ठीक है एक या फिर दो तो भीजा क्या वो एक exam को cancel कर सकते है and अगर cancel करते है तो उसके basis both क्या decision ले सकते है अगर वो exam cancel करते है तो उसके basis both क्या decision ले सकते है तो एर वीडियो को ध्यान से देखना and थोड़ा share करने वीडियो को ठीक है या थोड़ा share करने इस वीडियो को भी तो एर मैना पहला बात है कि biology is an important subject and for need student it is important obviously it is important but अगर exam ना लेके कुछ alternative निकाला जा या अगर ऐसा कुछ सोच सकते है ICC and CVSC CVSC यार computer and all ऐसा कुछ subjects बचे है but मैं बोलूंगा यार जो subjects बचे है न यार उसमें कुछ-कुछ subjects यार elective subjects है तो उस elective subjects को they can either consider project or they can take the exam as they have already mentioned that they can take the exam in confinement zone during your compartment exam but यार compartment exam तक क्या हम बैठे रहेंगे यार मैंना यह question है तुम बोल रहा है कि तुम compartment exam के time में exam लोगे ठीक है मैं मान रहा हूँ but इतना दिन compartment exam होगा कब and compartment exam तभी होता है जभी result आता है यार रिजल्ट आने के बाद compartment exam होता है तो यार जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक हम compartment exam देंगे भी कैसे and compartment student के साथ हम क्या बैठके exam देना पड़ेगा यार यह भी उतना कुछ sense नहीं बनता है क्योंकि उतने दिन से बहुत time चला जाएगा and इससे भी important बात है class 12 के student के लिए college admission तुम्हारा यार राइट नाओ college admission and मान लो तुम्हें एक ISC के student हो एगा and तुम microbiology लेके परना चाहते हो तब तो college तुम्हारा marks मांगे गाई ना तो on that time we cannot tell that कि यार नहीं class 12 के exam cancel कर दो इसी के साथ यार इसी के साथ हमको यह भी देखना पड़ेगा यार इसी के साथ हमको यह भी देखना पड़ेगा कि जिस तरीके से यह कोविट फैला हुआ है right now to your exam करना मुश्किल है मुश्किल है तो कर क्या सकते है या क्या कुछ extra कुछ नहीं निकाल रहा है अभी मेरे ख्याल से मेरे को यह लगता है कि government को इसके अदर इंटर्फेर करना पर चाहिए and ICSC, CBSC, ISC, किसी स्टेट बोट जो भी है या फिर NIOS अलसो यह पाच चीज को लेके यार government को कुछ decisions लेना चाहिए and जो decisions जिसके basis फूल इंडिया के अंदर equal decisions लिया जाए for each and every vote अगर तुम बोट के ऊपर छोड़े तो बोट तो यार different different vote different different decisions लेगा obviously बोट सेम रखो यार बोट कोई दिक्कत नहीं है बट government का कुछ इसके अंदर initiative करके intervene करके कुछ ऐसा decision लेना चाहिए जो कियर एक student के लिए अच्छा है and हमारे लिए भी अच्छा है उसके क्या decision हो सकते है क्या नहीं हो सकते है अगर तुम जानना चाहते हो में करके कमेंट करना अगर जादा कमेंट आएगा अगर वीडियो अगर 150 लाइक्स पड़ेगा तो आइविल ट्राइट तू मेक दे सेकेंड वीडियो क्या क्या decision class 12 के लिए लिए लिया जा सकता है regarding this topic तब तक के लिए चलते हैं see ya have a good time फिर मिलूंगा नेक्स वीडियो में good bye